नमस्कार व्यूर्स जीनीज 24 येंगी ग्वालेनीज 24 पर आप सभी का स्वागत है प्रस्ट जैस की समाचार के प्रदेश में 18 से लेके 44 साथ है क्योंगी 45 से उपर के आईउ के हमारे नागरकों का टीका करण का अम्यान जारी है डोजेज की उपलब्धता के हिसाफ से वो वैक्सिनेशन का कारिकम चलना है वो यद्धावस चलता रहेगा हमारी कौसिस रहेगी के जल्दी डोजेज प्राप्त होते रहे और हम वैक्सिनेशन को और गती प्रदान करते रहें क्योंकि संक्रमन की चैन तोड़ना नमबर एक और वैक्सिनेशन का काम तेजी से करना नमबर दो ये इस महामारी पर नियंतन करने के लिए बहुत आवस्यक है अब 18 से लेके 44 बर्स के हमारे जो नौजवान है या प्रोड़ भाई बहन है उनको भी वैक्सिनेशन का कारिकम तीका करन का कारिकम अभी 5 मई से हम प्रारंभ करेंगे अभी हमने जो आकलन किया कि जो संभावित संख्या होगी जिसका हमको वैक्सिनेशन करना पड़ेगा 18 से लेके 44 साल तक की उसके लिए हमको जो डोजेज की जगत पड़ेगी वो 5 करोड 29 लाख डोजेज की आवसकता होगी तो 5 करोड 29 लाख डोजेज के दोनों वैक्सिन निर्माता जो कंपनी हमारी कोवी सील्ड वैक्सिन के लगबग 4 करोड 76 लाख और कोवैक्सिन के लगबग 52 लाख 25 लाख डोजेज के क्रेक करने के खरीदने के ओरडर हमने दे दिये हैं और हम लगातार ये कौसिस कर रहे हैं कि दोनों वैक्सिन दिर्माता सीरम इंस्टूट आफ इंडिया पुड़े महराफ्त और भारत बायोट टैक वैक्सिन हैदराबाद ये हमको तेही से सप्लाई करे अभी सप्लाई की सुनिश्चित्ता नहीं कि कब वो कितनी देंगे ये ब पाइनल किया है इस बीच मुझे लगता है 15 मही के असपास हमको और डोजेज प्राप्त होने लगेंगे जो चर्चा के आधार पर दिखाई दे रहा है तो हम अगले सत्रों का निर्दारन भी हम करेंगे 5 और 6 मही को हम सबूरात करेंगे 104 जो सत्र है उनमें लगवक 10,400 और 41,600 डोजेज लगाए जाएंगे 12,13,15 मही को ये सत्र बढ़ाके 960 कर दे जाएंगे और 96,000 डोजेज लगाए जाएंगे तो यहां से हम ये प्रारंग को कर रहे हैं और मुझे लगता कि स्पीच में हमको उपलब्धता और प्राप्त होती रहेगी हम लगातार बात करते जा रहे हैं कि हमको जन्दी उपलब्ध कराई जाए तो जैसे जैसे उपलब्ध होती जाएगी हम अपने रोजवानों को ये वैक्सीन लगाते जाएंगे सब को दिस्टूर के लगाएंगे यह हमारा संकल्प है कोई नहीं चूटेगा ये भी हमारा संकल्प है जो हमारे पत करके हम इस बात की भी संभावना है ट्रकोल रहें कि अगर ये निश्चे समय सीमा में डोजेज की आपूर्ती हमको नहीं कर पाती तो क्या हम दो के अलाबा इंपोर्ट करके भी कहीं से और तीसी वैक्सीन ला सकते हैं तो संभावना के भी मैंने निर्देश दिये हैं ताकि यथा संभव हम अपने 18 से लेके 44 साल तक के नौजवान बेटे बेटियों को भी और प्रॉड भाई वहनों को भी ये वैक्सीन के डोज लगा के उनको स्वस्त रहने की आस्वस्ती दे सकें और इस महामारी से बचाने के लिए पितरोदक शंता उनके अंदर पैदा और इस बात का प्रयास कर सकें ये मुझे लगा कि हम आज की समाचारों में बस इतना ही फिर मिलेंगे तब तक लिए नमस्कार